हेलो जैन दोस्तों, मैं राहुल सिंह, Rahul WiFi Study में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश से जुड़ी हुई प्रत्येक को महत्वपूर्ण खबर जो एक प्रतियोगी छात्र के लिए जरूरी और उपयोगी हो, वो लेकर के मैं आपके समक्ष आ चुका हूँ। बात करूँगा उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लेखपाल भर्ती को लेकर के। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ आज करोड़ों छात्रों के लिए जो है एनटीपीसी एग्जामिनेशन रिजल्ट को लेकर के। आपको पता होगा सात से आठ पेज में आपकी ये परीक्षा आयोजित कराई गई थी देश भर में, और प्रत्येक जोन वाइज जो है कटाप और लिस्टेड जो भी सेलेक्टेड अभ्यर्थी हैं उनका रोल नंबर जी हाँ छपना शुरू हो चुका है। और अब मोस्टली जो है सभी जो है जोन ने रिजल्ट का अनाउंसमेंट कर दिया है, लेकिन उत्तर प्रदेश के अभी भी गोरखपुर और इलाहाबाद जोन का रिजल्ट आना बचा हुआ है। तो बड़ी चीज़ यहाँ पर यह है, इन सब चीज़ों की बात की जाएगी इस वीडियो में अंत तक बात की जाएगी लोक सेवा आयोग के संबंध में भी, पीसीएस मेंस की परीक्षा को लेकर के भी, अन्य चीज़ों के बारे में, टीटी परीक्षा जैसा कि आप लोग जानते हैं लाखों अभ्यर्थियों का भविष्य तेईस जनवरी को जो है अभी लटका पड़ा हुआ है। और इन सब चीज़ों के साथ आज इस वीडियो में हम आपके समक्ष हाजिर हुए हैं। चैनल पर नए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकॉन की घंटी प्रेस कर लें, ताकि उत्तर प्रदेश से जुड़ी हुई प्रत्येक को महत्वपूर्ण खबर जो प्रतियोगी छात्र के लिए जरूरी हो आप तक Rahul WiFi चैनल के माध्यम से पहुंचाई जा सके। चलिए अब बात करते हैं पहले हम लोग उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को लेकर के। पहली बात सबसे महत्वपूर्ण चीज़ आपको बताना चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती परीक्षा को लेने को लेकर के आठ हज़ार पचासी पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया अभी भी कार्यरत है, चल रही है, प्रक्रिया में है। अब यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण चीज़ अभ्यर्थियों को लेकर के यही है, उनके मन में यही चल रहा है कि हम अगस्त में परीक्षा दिए थे, लेखपाल के लिए हम पिछले चार से पाँच महीने तक वेट किए हैं, अन्य भर्तियों को लेकर के हम अपनी आगे की कार्रवाई आगे नहीं बढ़ा सकें, क्योंकि हमें इसमें आशा है, हमें इस भर्ती से विश्वास है कि हमारा चयन हो जाएगा, हमारे इतने परसेंटाइल बन रहे हैं। लेकिन अभी एग्जैक्टली पत्ता नहीं खोला गया है अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा कि किन अभ्यर्थियों का सिलेक्शन किया जाएगा मेन्स परीक्षा के लिए, यानी मुख्य परीक्षा को लेकर के। तब इन सब चीज़ों को लेकर के अभ्यर्थियों में, उत्तर प्रदेश के अभ्यर्थियों में, पेट परीक्षा पास अभ्यर्थियों के मन में एक बहुत बड़ा रोष है। क्या कुछ खबरें हैं, चलिए प्रिंट मीडिया के माध्यम से भी हम लोग देख लेते हैं। यहाँ से यहाँ से हम सभी लोग देख सकते हैं, लेखपाल भर्ती परीक्षा तिथि व पीटी CUTOFF घोषित नहीं करने से अभ्यर्थियों में रोष। लेखपाल भर्ती परीक्षा तिथि व पीटी CUTOFF घोषित न करने से युवाओं में रोष है। अब इस मुद्दे को लेकर के प्रतियोगी छात्र सोशल मीडिया पर अभियान चलाएंगे और इसको लेकर के रणनीति तैयार की जा रही है। युवा मंच के प्रतियोगियों ने इस मंच का जो है मांग का समर्थन किया है। युवा मंच अध्यक्ष अनिल सिंह ने कहा कि जिस तरह मुख्यमंत्री द्वारा भर्तियों में तेजी से लाने के लिए पीटी को औचित्यपूर्ण बताया था, वह पूरी तरीके से फेल हुआ है, निश्चित तौर पर फेल हुआ है, कहीं भी कोई मतलब नहीं हुआ अगर इस तरीके से पीटी को लेकर के होने के बाद चीज़ें फंसी पड़ी हुई हैं।
बेबुनियाद साबित हुआ है। पीटी की वजह से न सिर्फ भर्तियाँ लटकी रही हैं, बल्कि एक भी भर्ती पूरी नहीं हो सकी है। और देखते हैं उन्होंने कहा कि पीटी का CUTOFF जारी किए लेखपाल भर्ती का आवेदन लेना समझ से परे है। युवा समझ नहीं पा रहा आखिरकार क्या चीज़ें करना चाहता है अधीनस्थ सेवा चयन आयोग। लेखपाल भर्ती का आवेदन लेना समझ से परे है। युवा मंच ने मांग की तत्काल लेखपाल मुख्य परीक्षा के लिए अर्हता रखने वाले अभ्यर्थियों के लिए CUTOFF जारी कर परीक्षा तिथि घोषित की जाए और ये भी बताया कि रोजगार को चुनावी मुद्दा बनाने के अभियान में इस बात को प्रमुखता से उठाया भी जाए। तो जी हाँ, लेखपाल भर्ती परीक्षा अभी तिथि तो जो भी है अब मांग तो की जा रही है, लेकिन जहाँ तक संभावना है कि अप्रैल तक ये परीक्षा आपकी होने के चांसेस है। उसके पहले वीडियो भर्ती एग्जाम यानी ग्राम पंचायत अधिकारी भर्ती की परीक्षा करने की तैयारी में आयोग चल रहा है। लेकिन CUTOFF को लेकर के अगर घोषित नहीं किया गया है, जिस प्रकार से अभ्यर्थी पिछले एक साल से ये अंदाज़ा लगाए थे एनटीपीसी को लेकर के कि एनटीपीसी में इतना CUTOFF जाएगा, हम लोग सेलेक्ट कर लिए जाएंगे, लेकिन ऐसा एनटीपीसी RESULT जैसे भी जोन वाइज आ रहे हैं, CUTOFF जो है इतनी ज़्यादा हाई है, जो इंटरमीडिएट पास वाले पोस्ट थे उसमें तो इतना हाई CUTOFF है कि अभ्यर्थियों के पसीने छूट जा रहे हैं। जी हाँ, आपको जो भी अनुमान लगाया गया था आरआरबी की तरफ से विभिन्न चैनलों के माध्यम से, वो कहीं न कहीं बिल्कुल उस पर कोई भी जो है कहा सकता है कि चीज़ें उस पर उसके बेस पर नहीं हो पाई हैं और CUTOFF बहुत हाई जा रहा है। इसी प्रकार से लेखपाल भर्ती परीक्षा में भी चीज़ें कुछ आपको बदली हुई सी देख सकते हैं। बात करेंगे, जैसा कि आप लोग जानते हैं आज 15 जनवरी है और आयोग ने धरने में, जी हाँ, एक बड़ा धरना प्रदर्शन आयोजित किया गया था आयोग पर, उसमें आयोग ने कहा था कि हम जो है जूनियर असिस्टेंट का RESULT 15 जनवरी तक घोषित कर देंगे, लेकिन आज 15 जनवरी है, अभी तक आपका RESULT UPSSSC की वेब-, ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड नहीं किया गया है। डीबी चाहे बात किया जाए 2019 भर्ती जूनियर असिस्टेंट को लेकर के या फिर आबकारी सिपाही RESULT को लेकर के या फिर किसी अन्य भर्ती परीक्षा को लेकर के कोई भी अनाउंसमेंट तब से अभी तक आयोग की तरफ से नहीं किया गया है। यानी आयोग बिल्कुल अपनी कार्रवाइयों को लेकर के इतनी शिथिलता बरत रहा है जिसका कोई भी जो है अनुमान नहीं लगा सकता है। आयोग निश्चित तौर पर बहुत ही बुरा आयोग है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, क्योंकि यह अभ्यर्थियों के भविष्य के साथ खिलवाड़ करने में सबसे आगे है। आगे बात करेंगे हम लोग जो है यहाँ से सबसे महत्वपूर्ण चीज़ एनटीपीसी, जी हाँ, non technical popular category pre का RESULT आना शुरू हो चुका है। आरआरबी जोन आप देख सकते हैं, हम बात करेंगे CUTOFF को लेकर के। पहले आप देख सकते हैं सभी लोग, मैंने आरआरबी भुवनेश्वर जो है उसकी ऑफिशियली वेबसाइट से चीज़ें डाउनलोड किया है, government of India ministry of railway.
रेलवे रिक्रूटमेंट भुवनेश्वर यानी आरआरबी भुवनेश्वर की तरफ से ये कल नोटिस जारी की गई है रिजल्ट को लेकर के, और वो भाग्यशाली अभ्यर्थियों का जो जिन्होंने सिलेक्शन हुआ है उनकी पूरी लिस्ट अगर हम इस प्रकार से देख पाते हैं तो लगभग सौ से ज़्यादा पेजों की ये लिस्ट है, उनके रोल नंबर छप चुके हैं। अलग अलग CUTOFF तय किया गया है, जो ये संभावना जताई जा रही थी कि फाइनल रिजल्ट जब जारी होगा यानी सीबीटी टू का रिजल्ट जब जारी करेगा आरआरबी, तब ये चीज़ें जो है CUTOFF अलग अलग तय की जाएगी। लेकिन आज ही आरआरबी ने सभी चीज़ों को, जैसा जिसका लेवल था यानी ट्वेल्थ लेवल की भर्ती हो या फिर ग्रेजुएट लेवल की भर्तियाँ जो भी थी, अलग अलग CUTOFF सभी पदों के लिए तय किए गए हैं आरआरबी की तरफ से। और निश्चित तौर पर युवा इससे ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा परेशान है, क्योंकि अनुमान ये लगाया जाता है कि अभी केवल ओवरऑल CUTOFF एक तय की जाएगी, अंतिम CUTOFF तो सी बी टी टू के बाद की जाएगी तय, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो पाया है। तो आरआरबी भुवनेश्वर की बात है। तो मैंने अब बात किया जाए भाई उत्तर प्रदेश के संबंध में, तो आरआरबी इलाहाबाद की जो है ऑफिशियली वेबसाइट जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैंने ओपन कर रखी है। अभी आपके रिजल्ट का अनाउंसमेंट नहीं हो पाया है और केवल केवल आप केवल अभी देखते हैं लेटेस्ट नोटिस जो है वो बारह तारीख की नोटिस यहाँ पर अपलोड है। ये corrigendum notice for the redistribution of the vacancy for the C L zero one दो हज़ार उन्नीस एन टी पी सी को लेकर के यहाँ पर ये इन्फॉर्मेशन इन सभी अभ्यर्थियों को दी गई है, लेकिन अभी रिजल्ट आपका जारी नहीं किया जा सका है। इसी प्रकार से हम बात कर ले चाहे जो है गोरखपुर जोन का, तो आरआरबी गोरखपुर ने भी अभी भी रिजल्ट अपना जो है अपलोड नहीं किया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये ऑफिशियली वेबसाइट है, शॉर्ट लिस्ट, ये केवल केवल जो है सी बी टी व C N zero three two thousand nineteen को लेकर के इन्फॉर्मेशन दी गई है। तो अभी भी कुछ जो है जोन के रिजल्ट अभी पेंडिंग में है और वो आज जो है घोषित कर दिए जाएंगे, अनाउंस कर दिए जाएंगे आरआरबी की तरफ से। लेकिन CUTOFF को लेकर के जो स्थितियां बनी हुई हैं तो यही हम देख सकते हैं। आरआरबी अहमदाबाद ने भी अपना रिजल्ट अनाउंसमेंट कर दिया है। यहाँ पर इसकी इन्फॉर्मेशन दी गई है, आप सभी लोग देख भी सकते हैं। जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, click here to the view the C B T one result. चौदह तारीख को नोटिस यानी कल ये नोटिस जारी की गई है आपके रिजल्ट को लेकर के। आप इसी प्रकार से और भी भर्ती बोर्ड की अगर हम ऑफिशियली वेबसाइट पर जाएँ तो आरआरबी पटना ने भी रिजल्ट का अनाउंसमेंट कर दिया है। अब यहाँ से सभी लोग देख भी सकते हैं रिजल्ट को लेकर के जो इन्फॉर्मेशन दी गई है आरआरबी पटना के द्वारा। आ, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ रिजल्ट का अनाउंसमेंट जो किया गया है, आ, यहाँ से आप सभी लोग देख सकते हैं, है ना। ये इंपॉर्टेंट नोटिस है आप सभी लोगों के लिए। Information R R C B T one result of the N T P C post notified under C N zero one two thousand nineteen level two three five six को लेकर के यहाँ पर इनके रिजल्ट का अनाउंसमेंट जो किया गया है। और साथ ही साथ यहाँ पर CUTOFF को लेकर के भी जो CUTOFF की इन्फॉर्मेशन दी गई है, अगर हम लोग देख पाते हैं यहाँ से अगर हम लोग डाउनलोड करते हैं इनकी CUTOFF आरआरबी पटना को लेकर के, तो CUTOFF इतने हाई गए हैं निश्चित तौर पर आप यहाँ पर देख सकते हैं इन्फॉर्मेशन जो दी गई है आरआरबी की तरफ से, वही हम देख सकते हैं। आ, बात ये लेवल टू की हम लोग बात कर लें अगर, तो लेवल टू में जो CUTOFF गया है यूआर का देख सकते हैं नाइन्टी वन CUTOFF गया, काफ़ी ज़्यादा हाई है युवा।
एससी के लिए अठहत्तर गया है, एसटी का बयासी, ओबीसी का नवासी, ईडब्ल्यूएस का सतासी CUTOFF गया है। इसी प्रकार से एक सर्विसमैन में भी आपको देख सकते हैं और कैटेगरी देख सकते हैं नंबर ग्यारह जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, ये तो अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट की भर्ती को लेकर के हो गया। टेन क्लर्क की CUTOFF भी देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा हाई CUTOFF गई है। तो निश्चित तौर पर इससे काफ़ी ज़्यादा जो है चिंता की बात है, CUTOFF इतना हाई गया है। इसी प्रकार से अन्य भी CUTOFF यहाँ पर तय किए गए हैं, लेवल थ्री के लिए, लेवल फाइव के लिए, लेवल सिक्स के लिए। तो कुछ में CUTOFF तो निश्चित तौर पर इतने हाई गए हैं, निश्चित तौर पर इससे काफ़ी ज़्यादा युवा परेशान हैं। तो ये तो बातें हो गई हैं आरआरबी एनटीपीसी RESULT को लेकर के। इलाहाबाद और गोरखपुर जोन का RESULT आज जारी कर दिया जाएगा आरआरबी की तरफ से। आगे हम लोग बात करेंगे यहाँ से उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से। जी हाँ, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने जैसा कि आप लोग जानते हैं पीछे दो हज़ार इक्कीस मेंस को जो है आपकी तारीख का निर्धारण कर दिया गया है, लेकिन 28 जनवरी की बजाय एक दो महीने बाद करने की प्रतियोगिता की मांग है। इस परीक्षा को लेकर के आप देख सकते हैं पीसीएस दो हज़ार इक्कीस मेंस टालने की ट्विटर पर कैंपेन। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग पीसीएस दो हज़ार इक्कीस मुख्य परीक्षा करीब, इसके पहले काफ़ी अभ्यर्थी कोरोना संक्रमित हो गए हैं। मौजूदा स्थिति को देखते हुए और अभ्यर्थियों के संक्रमित होने से इनकार नहीं किया सकता है। ऐसे में प्रतियोगी पीसीएस 2021 की मुख्य परीक्षा को पोस्टपोन यानी टालने की मांग की जा रही है। परीक्षा 28 जनवरी के बजाय एक दो महीने टालकर इसे मार्च और अप्रैल में कराए जाने की मांग प्रतियोगी छात्रों को प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और आयोग के अध्यक्ष को पत्र लिखा गया है। इसके साथ ही ट्विटर पर भी अभियान अभ्यर्थियों ने छोड़ा है। 28 जनवरी को छह सौ अठहत्तर पदों के लिए पीसीएस मुख्य परीक्षा का आयोजन दो हज़ार इक्कीस का आयोजन जो है उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के साथ प्रयागराज और इलाहाबाद गाजियाबाद में ये आपकी 28 से 31 जनवरी के मध्य आयोजित की जानी है। आगे हम लोग देख सकते हैं जो महत्वपूर्ण चीज़ आप सभी लोगों के लिए है, आप यहाँ पे देख सकते हैं एक भर्ती को लेकर के इन्वेस्टिगेशन अफसर बदलने से प्रतियोगियों में जगी है अब उम्मीद। जी हाँ, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की भर्ती परीक्षाओं और परिणामों की जांच कर रही सीबीआई टीम में एक बार फिर बदलाव हुआ है। नूतन ठाकुर को जांच की कमान मिलने से प्रतियोगियों की जांच की रफ्तार पकड़ने की उम्मीद जगी है और इनका मानना है कि विधानसभा चुनाव करीब है। सॉरी, अतुल ठाकुर है यहाँ पर। जांच की उम्मीद की जा रही है कि इनका मानना है कि विधानसभा चुनाव करीब है, उसे देखते हुए सीबीआई जल्द बड़ी कार्रवाई कर सकती है। ऐसा होने पर कई चयनितों को सहित आयोग के दोषी अधिकारियों कर्मचारियों के खिलाफ कार्रवाई भी की जाएगी। 500 से अधिक परिणाम जांच के दायरे में है, जो है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग जो सीबीआई की जांच चल रही है। आगे हम सभी लोग अगर बात करें देख सकते हैं जूनियर जो है हाई स्कूल शिक्षक भर्ती परिणाम गुमशुदा को लेकर के आप यहाँ से देख सकते हैं शासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती दो हज़ार इक्कीस परीक्षा का परिणाम आने के बाद की प्रक्रिया पहेली बन गई है। परिणाम आए दो महीने बीत गए, लेकिन चयन प्रक्रिया बातों दावों के आगे नहीं बढ़ सकी है।
सत्रह अक्टूबर को हुई थी आपकी परीक्षा और परिणाम पंद्रह नवंबर को आया था। प्रधानाध्यापक के तीन सौ नब्बे और सहायक अध्यापक के एक हज़ार पाँच सौ चार पदों के लिए छियालीस हज़ार से ज़्यादा अभ्यर्थी सफल हुए थे। और वे अभ्यर्थी रिक्त पदों के सापेक्ष भर्ती विज्ञप्ति के माध्यम से मेरिट तैयार कर चयन किए जाने की मांग भी कर रहे हैं, लेकिन कहीं भी इसकी सुनवाई नहीं हो पा रही है। आगे हम लोग बात करेंगे शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी उत्तर प्रदेश टीईटी लेकर के। यहाँ से देखते हैं महत्वपूर्ण खबरें। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तर प्रदेश में पुनः आयोजित की जानी है तेईस जनवरी को, लेकिन आप देख सकते हैं स्मार्टफोन की एंट्री बेदाग टीटी कराना जो है परीक्षा नियामक प्राधिकारी के लिए चुनौती आप देख सकते हैं। 28 नवंबर को पेपर लीक के कारण न्यस्त होने के बाद दोबारा तेईस जनवरी को होने जा रही उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यूपीटीईटी को बेदाग कराना परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय के लिए किसी चुनौती से कम नहीं है। सबसे बड़ी समस्या यहाँ पर है कि तमाम केंद्रों पर स्मार्टफोन पर रोक नहीं लग पा रही है। शासन ने पिछली कई परीक्षा से यह आदेश कर रखा है कि कक्ष निरीक्षक यानी जो शिक्षक होगा, केंद्र व्यवस्थापक जो प्रधानाचार्य होंगे, स्टाफ और निरीक्षण पर आने वाले अफसरों और मजिस्ट्रेट के पास केंद्र के अंदर स्मार्टफोन नहीं होना चाहिए। केवल कीपैड वाला सामान फोन बातचीत के लिए रख सकता है, लेकिन जिला विद्यालय निरीक्षक यानी देख सकते हैं डीआईओ कार्यालय के बाबू और कई स्कूलों के प्रधानाचार्य व स्टाफ परीक्षा के दौरान भी स्मार्टफोन का चोरी से इस्तेमाल करते हैं। 28 नवंबर को पेपर लीक के बाद भी प्रयागराज समेत कई जिलों में परीक्षा शुरू हो गई थी और परीक्षा के दौरान कई केंद्र पुस्तकों ने व्हाट्सएप ग्रुपों पर अभ्यर्थियों की उपस्थिति की अपडेट अपडेट दी थी। यानी परीक्षा के दौरान प्रधानाचार्य अनाधिकृत रूप से स्मार्टफोन चला रहे थे। ऐसे में कोई प्रश्न पत्र की फोटो खींचकर वायरल कर दे तो हंगामा तय है। तो आप देख सकते हैं तेईस जनवरी को यूपीटीटी परीक्षा है, आज पंद्रह तारीख है और केवल केवल लगभग आपके पास जो है एक सप्ताह का समय और बचा हुआ है। तो ये बातें हो गई हैं टीटी परीक्षा को लेकर के। बात करेंगे अन्य भर्ती विज्ञापन को लेकर के। यहाँ से बात करेंगे हम लोग नवोदय विद्यालय समिति में नई भर्ती विज्ञापन को लेकर के। आप देख सकते हैं नवोदय विद्यालय समिति ने विभिन्न पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किया है। जैसे बात किया जाए ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट लेवल के assistant commissioner, assistant commissioner admin, assistant section अफसर, असिस्टेंट जूनियर सेक्रेटरिएट यानी ग्रुप बी सी को लेकर के ये भर्ती विज्ञापन जारी किया गया है केंद्रीय विद्यालय सॉरी नवोदय विद्यालय समिति के द्वारा। वहीं आप देख सकते हैं ये आठ रीजनल ऑफिसों पर ये भर्ती की जाएगी। भोपाल, चंडीगढ़, हैदराबाद, जयपुर, लखनऊ, पटना, पुणे और शिलांग को लेकर के ये भर्ती विज्ञापन जारी किया गया है। आगे हम लोग आगे बढ़ते हैं तो आप देख सकते हैं असिस्टेंट कमिश्नर की ये पोस्ट जितनी है यहाँ पर दी गई है। और बात किया जाए ग्रुप सी लेवल की फीमेल स्टाफ नर्स की भी भर्ती है, ग्रुप सी असिस्टेंट सेक्शन अफसर, ग्रुप सी भर्ती चार पद। आगे हम बात कर ले जो सबसे ज़्यादा पदों का अनाउंसमेंट हुआ है, आपको दिखाना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ। कंप्यूटर ऑपरेटर की भर्ती यहाँ पर है।
और इसके साथ साथ जो सबसे ज़्यादा पदों की भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया है, यहाँ से देख सकते हैं एम एस हेल्पर ग्रुप सी यहाँ भी भर्ती, मल्टीटास्किंग की जो है पदों की संख्या ज़्यादा है। इसके साथ साथ आपके जो है क्वालिफिकेशन का भी ट्वेल्थ से लेकर के हाई स्कूल से लेकर के ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट तक की ये भर्ती विज्ञापन जारी किया गया है। तो आप सभी लोग अगर आप रखते हैं योग्यता, ऑडिट असिस्टेंट की भी भर्ती है यहाँ पर है। एज की बात करें तो मिनिमम अट्ठारह साल है और मैक्सिमम बत्तीस साल का यहाँ पर जो है आपको देखने को मिल सकता है एज का बाउंडेशन। तो ये नवोदय विद्यालय समिति का ऑनलाइन आवेदन आप शुरू हो चुका है। आ, जो है देर रात इसकी ऑफिशियली वेबसाइट भी एक्टिव हो चुकी है, तो आप लोग इसको ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। फीस थोड़ी लंबी है, एग्जामिनेशन का भी जो है आप देख सकते हैं पूरी लिस्ट यहाँ पर दे दी गई है। अब ये आप देख सकते हैं यहाँ पर नेम ऑफ द सिटी जो एग्जामिनेशन है आपके, सीबीटी जो आपके एग्जाम कराए जाएंगे, कंप्यूटर बेस्ड आपके एग्जाम किए जाएंगे। उसमें अगर हम बात कर ले विशेष तौर पर उत्तर प्रदेश को लेकर के, तो उत्तर प्रदेश में अभी आपके सेंटर को लेकर के इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी गई है। आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश में जो आपकी परीक्षा कराई जाएगी, ये परीक्षा आपके बरेली, आगरा, इसके साथ साथ जो है कानपुर में भी परीक्षा कराई जाएगी, गाजियाबाद में परीक्षा कराई जाएगी, लखनऊ में परीक्षा कराई जाएगी, गोरखपुर में परीक्षा आपकी ये कराई जाएगी। और यहाँ पर सिलेबस को लेकर के भी पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन दे दी गई है, तो आप सिलेबस भी आप सभी लोग यहाँ से चेक कर सकते हैं। लैंग्वेज टेस्ट होगा, जनरल हिंदी, जनरल इंग्लिश और बीस मार्क का फॉर ईच सब्जेक्ट, बेसिक नॉलेज कंप्यूटर यानी कंप्यूटर से अच्छे खासे क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। फीस थोड़ी यहाँ पर आप सभी लोगों के लिए ज़्यादा रखी गई है। वहीं एस सी एस टी जो कैंडिडेट हैं उनके लिए एक अच्छी बात यह है कि आपकी फीस जो है जीरो रखी गई है, है ना। तो ये इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाई गई है आज Rahul WiFi चैनल के माध्यम से। फ्रेंड, खबर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को शेयर करिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।